तो दोस्तों ये रहे हमारे पास यहाँ पे moto G34 5G और Realme 11x 5G और आज इस वीडियो में हम जो है इन दोनों फोनों को कंपेयर करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि इन दोनों फोनों में से बेटर फोन कौन सा है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि हम दोनों के बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें मिल जाती है। दोनों के अंदर हमें स्मार्टफोन तो खैर मिलता ही मिलता है, साथ में एक सिम टू भी मिलता है और यूएसबी और टाइप सी डाटा केबल मिलती है और एडाप्टर हमें दोनों साथ मिलता है। moto g34 5g के साथ आपको एक ट्वेंटी वोल्ट का अडाप्टर मिलता है, वहीं realme 11x 5G के साथ आपको एक थर्टी थ्री वोल्ट का अडाप्टर मिलता है। और अगर कवर की बात करें तो आपको moto g34 5g के साथ कोई भी कवर नहीं मिलता, पर realme 11x 5G के साथ आपको एक ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन केस मिल जाता है। सो अब बात करते हैं इनके वेरिएंट्स और उनके Pricing की। तो यहाँ पे आपको moto g34 5G के टोटल दो वेरिएंट मिलते हैं। जिसमें पहला variant four G B RAM one twenty eight G B storage आता है जो लगभग आपको ग्यारह हज़ार का पड़ता है। वहीं इसका दूसरा वेरिएंट है वो eight G B RAM one twenty eight G B storage आता है जो लगभग आपको बारह हज़ार का पड़ता है। वहीं realme 11x 5G में भी आपको यहाँ पे दो वेरिएंट मिलते हैं, जिसमें सबसे पहला variant six G B RAM one twenty eight G B storage आता है जो लगभग आपको पंद्रह हज़ार का पड़ता है। वहीं जिसका दूसरा वेरिएंट है वो eight G B RAM one twenty eight G B storage आता है जो लगभग आपको सोलह हज़ार का पड़ता है। और अगर इनकी स्पेसिफिकेशन कंपेयर करें तो आपको moto g34 5G के अंदर Qualcomm Snapdragon 695 processor मिल जाता है जो सिक्स नैनोमीटर बेस है। वहीं realme 11x 5G में आपको MediaTek Dimensity 6100 plus processor मिलता है और ये भी सिक्स नैनोमीटर ही बेस है। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा better processor Moto G34 5G के अंदर मिल जाता है। और बाकी दोनों ही के अंदर आपको UFS 2.2 की स्टोरेज मिल जाती है। और अगर ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो आपको moto g34 5G के अंदर मोटोरोला का माई यूएक्स मिलता है जो एंड्रॉइड वर्जन 14 पे बेस है। वहीं realme 11x 5G के अंदर आपको Realme UI 4 मिल जाता है जो एंड्रॉइड वर्जन 13 पे बेस्ड है। और अगर स्पीकर्स की बात करें तो आपको moto g34 5G के अंदर स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं और realme 11x 5G में आपको सिर्फ मोनो स्पीकर्स ही मिलते हैं। और अगर Display की बात करें तो आपको दोनों ही फोनों के अंदर IPS LCD display मिलती है, जिसमें moto g34 5G के अंदर आपको 6.5 इंच की Display मिलती है। वहीं realme 11x 5G के अंदर आपको 6.72 इंच की Display मिलती है। और अगर रेजोल्यूशन की बात करें तो आपको moto g34 5G के अंदर सिर्फ HD plus display मिलती है। वहीं realme 11x 5G के अंदर आपको फुल HD plus display मिलती है। बाकी एस्पेक्ट रेशियो तो आपको दोनों में ही ट्वेंटी टू नाइन मिलता है। बाकी Display की प्रोडक्शन की बात करें तो आपको moto g34 5G के अंदर पांडा ग्लास की प्रोडक्शन मिल जाती है। वहीं realme 11x 5G की Display की प्रोडक्शन के बारे में ऑफिशियली यहाँ पे कुछ भी नहीं बताया हुआ है। और बाकी दोनों ही फोनों के अंदर आपको यहाँ पे bezel less punch hole display मिलती है। और ब्राइटनेस की बात करें तो आपको moto g34 5G के अंदर 500 नीट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है। वहीं realme 11x 5G के अंदर आपको 550 नीट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है। और रिफ्रेश रेट तो आपको दोनों के अंदर ही 120 हर्ट्ज का मिलता है। और अगर इनके Design को कंपेयर करें तो आपको moto g34 5G के बैक साइड पे वीगन लेदर मिलता है। वहीं realme 11x 5G के बैक साइड पे नॉर्मल प्लास्टिक की बैक मिलती है। वहीं फ्रेम की बात करें तो दोनों ही फोनों के अंदर नॉर्मल प्लास्टिक का ही फ्रेम मिलता है। और अगर वेट की बात करें तो आपको moto g34 5G के अंदर 180 ग्राम का वेट मिलता है। वहीं realme 11x 5G के अंदर आपको 190 ग्राम का वेट मिलता है। और अगर दोनों ही फोन के नीचे वाली साइड देखें तो दोनों ही फोन में आपको यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव एमएम का jack, mic, type C port और एक स्पीकर मिल जाता है। वहीं अगर दोनों ही फोनों के ऊपर वाली साइड देखें तो दोनों ही फोनों में आपको यहाँ पे सेकेंडरी माइक, साथ ही moto g34 5G के अंदर आपको यहाँ पे डॉल्बी एटमॉस की ब्रांडिंग भी मिल जाती है। और अगर दोनों ही फोनों के राइट साइड पे देखें दोनों ही फोनों में आपको यहाँ पे वॉल्यूम रॉकर्स और एक पावर बटन मिल जाता है। और अगर इनके लेफ्ट साइड पे देखें तो दोनों ही फोनों में आपको यहाँ पे सिम ट्रे का ऑप्शन मिलता है। और अगर इनकी सिम ट्रे की बात करें तो आपको moto G34 5G के अंदर एक हाइब्रिड सिम ट्रे मिलती है, जिसके अंदर आप डुअल सिम यूज कर सकते हो या फिर एक सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड यूज कर सकते हो। आप तीनों चीजों को एक साथ यूज नहीं कर सकते। वहीं realme 11x 5G के अंदर आपको डेडिकेटेड SD कार्ड का स्लॉट मिलता है, जिसके अंदर आप तीनों चीजें सिम वन, सिम टू और मेमोरी कार्ड को एक साथ यूज कर सकते हैं। और दोनों ही फोनों में आपको यहाँ पे साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, जो इनके पावर बटन के ऊपर ही है। और अगर आईपी रेटिंग की बात करें तो आपको moto G34 5G के अंदर IP52 की रेटिंग मिलती है। वहीं realme 11x 5G की आईपी रेटिंग ऑफिशियली यहाँ पे नहीं बताई हुई है। सो कंपेयर करते हैं कैमरास को, तो दोनों ही फोनों के बैक साइड पे आपको यहाँ पे डुअल Camera सेटअप मिलता है, जिससे moto G34 5G के अंदर आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी Camera मिलता है। वहीं realme 11x 5G के अंदर आपको 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी Camera मिलता है। और अगर इनके सेकेंडरी Camera की बात करें तो आपको moto G34 5G के अंदर 2 मेगापिक्सल का मैक्रो Camera मिलता है। वहीं realme 11x 5G के अंदर आपको 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग Camera मिलता है। और दोनों फोनों के बैक साइड पे आपको एक सिंगल फ्लैश भी मिल जाती है। और अगर इनके बैक कैमरे की वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो दोनों फोन यहाँ पे maximum full HD video 30 frames per second पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। सो बात करते हैं इनके फ्रंट Camera की, तो दोनों फोनों के अंदर आपको सिंगल फ्रंट Camera मिलता है, जिसमें moto G34 5G के अंदर आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट Camera मिलता है। वहीं realme 11x 5G के अंदर आपको 8 मेगापिक्सल का फ्रंट Camera मिलता है। और अगर फ्रंट Camera की वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो दोनों ही फोनों से आप maximum full HD video 30 frames per second पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। सो अगर इन्हें Camera ऐप के फीचर्स को कंपेयर करें तो दोनों ही फोन के अंदर time lapse, portrait, night mode, panorama, slow motion, dual capture जैसे फीचर्स को मिल जाते हैं। वहीं moto G34 5G के अंदर आपको स्पोर्ट कलर का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिसकी मदद से आप जिस भी कलर को सिलेक्ट करोगे उसके अलावा सारे कलर ब्लैक एंड व्हाइट हो जाएंगे। और अगर realme 11x 5G की बात करें तो इसके अंदर आपको एक फिल्म का ऑप्शन मिल जाता है, जिसकी मदद से आप मैनुअल मोड में किसी भी वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं और अपने आईएसओ और एपर्चर को कंट्रोल कर सकते हैं। अब बात करते हैं इनकी बैटरीज की। दोनों ही फोन के अंदर आपको यहाँ पे फाइव थाउजेंड एम एच की Battery मिलती है, जिसमें फास्ट चार्जिंग की बात करें तो आपको moto G34 5G के अंदर 20 वोट की फास्ट चार्जिंग मिलती है। वहीं realme 11x 5G के अंदर आपको 33 वोट की फास्ट चार्जिंग मिलती है। और Network एंड Connectivity की बात करें तो आपको moto G34 5G के अंदर 13 5G बैंड्स मिलती हैं। वहीं realme 11x 5G के अंदर आपको 9 5G बैंड्स मिलते हैं। बाकी दोनों ही फोन यहाँ पे डुअल 4G VoLTE सपोर्ट करते हैं। और अगर वाईफाई की बात करें तो दोनों ही फोन के अंदर आपको यहाँ पे 5 गीगाहर्ट्ज का वाईफाई मिलता है। और ब्लूटूथ की बात करें तो आपको moto G34 5G के अंदर वर्जन 5.1 का ब्लूटूथ मिलता है। वहीं realme 11x 5G के अंदर आपको वर्जन 5.2 का ब्लूटूथ मिलता है। तो यार अभी मैंने दोनों ही फोनों को काफी अच्छे से यहाँ पे कंपेयर कर दिया है। सो बात है फाइनल रिजल्ट पे कि इन दोनों फोनों में से आपको कौन सा फोन लेना चाहिए। तो यहाँ पे ज्यादा better phone moto G34 5G है, क्योंकि इस फोन के अंदर आपको कम प्राइस में बेटर प्रोसेसर मिल रहा है, लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम मिल रहा है, प्रीमियम बैक मिल रही है, क्योंकि वीगन लेदर सच में काफी बढ़िया लग रहा है इसके बैक साइड पे। और बाकी इसमें आपको बेटर फ्रंट Camera मिल रहा है और साथ में तेरह फाइव जी बैंड्स मिल रहे हैं। इसलिए अगर आप moto G34 5G और realme 11x 5G में से कोई एक फोन चूज करने जाते हैं तो आपको यहाँ पे moto G34 5G ही चूज करना चाहिए। बाकी आपकी अपनी चॉइस है, मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपने कौन सा फोन चूज किया है। तो दोस्तों फिर बस आज इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है जरूर लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। Thank you for watching and bye bye.